The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूँ रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live TV. Karnataka विधानसभा चुनाव के लिए मतदान की प्रक्रिया तो 10 मई को होगी, महज छह से सात दिन ही शेष बचे हैं और इस बीच में भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक की जनता को मुद्दों से भटकाने के लिए पूरी कोशिश कर रही है और इसी कड़ी में भारतीय जनता पार्टी ने अपने सबसे बड़े चेहरे को चुनावी मैदान में प्रचार प्रसार के लिए उतारा है, जो जानबूझकर शायद कर्नाटक की जनता को अहम मुद्दों से भटका रहे हैं और बताने की कोशिश कर रहे हैं कि सियासत गाली पर बेस्ड होनी चाहिए। ये गाली गाली चिल्ला रहे हैं। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दोनों कर्नाटक की जनता के सामने ऐसे मुद्दों को हवा देने की कोशिश कर रहे हैं। अंतिम दौर में जब उन्हें लगता है कि कर्नाटक की जनता ने उन्हें नकार दिया है। चुनावी सर्वे यह बताते हैं कि बीजेपी के लिए सत्ता के दरवाजे कर्नाटक में बंद हो रहे हैं। जो अहम मुद्दे हैं, खासकर भ्रष्टाचार का मुद्दा, 40 फीसदी कमीशन का मुद्दा, जनता से की गई वादा खिलाफी के चलते भी लोगों में गुस्सा है, तो ये सारे मुद्दे को दरकिनार करते हुए बीजेपी चाहती है कि हिंदुत्व के मुद्दे को आगे कर दें। यहाँ पर भ्रष्टाचार के मुद्दे को छुपाने के लिए कांग्रेस के ऊपर अनाप शनाप आरोप लगा दिए जाएं। इसके सहारे ही सत्ता में आने का सपना अब अंतिम समय में भारतीय जनता पार्टी देख रही है। प्रधानमंत्री मोदी ने हाल ही में कहा था कि कांग्रेस ने उन्हें अब तक इक्यानवे गालियां दी हैं, उसकी एक लिस्ट भी उनके पास आई है और अब फिर से बयान दे रहे हैं, गाली गाली ही चिल्ला रहे हैं। अब कह रहे हैं कि कांग्रेस ने सेंचुरी लगा दी है, कांग्रेस ने अब 100 गाली हमें दे दी है। तो क्या कर्नाटक की सियासत गालियों से चलेगी? ये चिल्लम चिल्ली करने के बाद जो गाली गाली की बात बार बार कही जा रही है, या फिर अमित शाह के द्वारा जो लगातार हिंदू मुसलमान पोलराइजेशन करने की कोशिश हो रही है, उसके सहारे सियासत की जाएगी? वोक्कालिंगा और लिंगायत समुदाय को खुश करने के लिए मुसलमानों से किनारा कर लेने से भाजपा को सत्ता हासिल हो जाएगी? तमाम ऐसे सवाल सीधे खड़े हैं जिसका जवाब बीजेपी को भी देने की जरूरत है। तो सबसे पहले जरा आप सुन लीजिए मोदी जी क्या कह रहे हैं, फिर हम आपको बताएंगे कि इस पर लोगों की और नेताओं की प्रतिक्रिया भी क्या है।
कभी कांग्रेस ओबीसी समाज को गाली दे रही है, कभी लिंगायत समुदाय को गाली दे रही है। मुझे तो ये नब्बे से ज्यादा गालियां दे चुके हैं और सेंचुरी की तरफ बढ़ रहे हैं।
तो सुना आपने, मोदी जी यहाँ भी गाली का हिसाब किताब करने में ही लगे हैं, लेकिन जो अहम मुद्दे हैं उससे लोगों को भटका रहे हैं। एनडीटीवी ने कुछ आंकड़े साझा किए हैं, वो हम आपको बताएंगे। लेकिन मोदी जी के इस वीडियो पर मनोज कुमार झा जो राजद के सांसद हैं, उन्होंने जबरदस्त टिप्पणी की है। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर। सर जी, उधर कांग्रेस और अन्य विपक्ष के दलों का मानना है कि आप और आपके इकोसिस्टम से दी गई गालियों का संकलन कई किताबें ले आएगा। वैसे चुनाव कर्नाटक में है तो वहां के सरोकारों पर ही बात हो।
मैं, मेरा और मुझको वाली बातें उबाऊ हो चली हैं। जय हिंद। चूँकि प्रियंका गांधी ने भी प्रधानमंत्री मोदी को करारा जवाब देते हुए कहा था कि यहाँ लोग कह रहे हैं, दुखों की लिस्ट दिखा रहे हैं कि हमें इतनी गालियाँ पड़ रही हैं। अगर कांग्रेस और फिर गांधी परिवार को जितनी गालियाँ दी गई हैं उसके लिस्ट तैयार किए जाने लगे तो एक पन्ने में वो नहीं आएँगे, उसके लिए किताबों पर किताबें छपवाने पड़ जाएँगे। तो गाली वर्सेस गाली पॉलिटिक्स से कर्नाटक की जनता का कितना भला होगा, ये बड़ा सवाल है। और मोदी जी जानबूझकर लोगों को, कर्नाटक की जनता को इसी मुद्दे में उलझाए रखना चाहते हैं कि मोदी जी को कोई गाली दे दे रहा है, लेकिन हकीकत यह नहीं है। हकीकत यह है कि बोम्मई सरकार के ऊपर 40 फीसदी कमीशन लेने का आरोप लगा हुआ है। कई विभागों में भ्रष्टाचार का खुला खेल चला है। इतने गंभीर आरोप से जनता बिल्कुल खफा है, वो चाहती है कि सत्ता पलट जाए। वैसे भी जो बोम्मई जी की सरकार है वो किस तरीके से कर्नाटक में सत्ता हासिल की, वो जनादेश की सरकार नहीं है, ये सब कोई जानता है। राहुल गांधी भी कई मंचों से यह बात कह चुके हैं। अब इस मामले में जरा आप देखिए कि क्या कहा जा रहा है आंकड़ों के द्वारा कि बीजेपी वर्सेस कांग्रेस की अगर तुलना करें तो कर्नाटक में गरीबों के प्रति कौन ज्यादा ध्यान देता है, बीजेपी ने कितना किया, कांग्रेस के प्रति जो है लोगों की राय कैसी है, वो सब कुछ बताया गया है। जरा अपने स्क्रीन पर एनडीटीवी का कुछ स्क्रीनशॉट देखिए। पहला स्क्रीनशॉट देखिए, इसमें बात की गई है कि राजनीतिक प्राथमिकता गरीबों को कौन देता है, तो सबसे अधिक वोट कांग्रेस के हिस्से आए हैं पचास फीसदी, बीजेपी के हिस्से महज तेईस फीसदी वोट। तो मोदी जी को इस पर भी बात कर लेना चाहिए कि कांग्रेस के प्रति गरीबों का विश्वास कैसे बढ़ा है, कांग्रेस कितना सोचती है इनके बारे में, और इसलिए यहाँ 50 प्रतिशत लोग कांग्रेस को वोट दे रहे हैं। और दूसरा स्क्रीनशॉट देखिए, अमीरों के प्रति राजनीतिक प्राथमिकता किसकी है। छियालीस फीसदी लोग कहते हैं कि बीजेपी जो है अमीरों के बारे में सोचती है, वहीं कांग्रेस इकतीस फीसदी सोचती है। तो गरीबों को जो भला करेगा, हमारे देश की आबादी बहुत गरीब है और ऐसे में जो गरीबों की भला करेगा तो सरकार तो उनकी ही बननी चाहिए। अमीर तो अपने हिसाब से इतने अमीर हैं कि वो गरीबों के बीच खाई इतनी बड़ी कर दे रहे हैं कि गरीब और गरीब हो रहे हैं, और अमीरों के लिए ही सरकार अगर यह सोचेगी तो फिर गरीबों का भला कौन करेगा, यह सवाल तो हमेशा रहेगा। इस वजह से जो बीजेपी की राजनीतिक प्राथमिकता अमीरों के प्रति है वो छियालीस फीसदी है, लेकिन कांग्रेस की इकतीस फीसदी है। तीसरा ग्राफिक्स देखिए, बोम्मई सरकार को नापसंद करने वालों में कौन कौन सा वर्ग है, कौन इन्हें पसंद करता है, कौन नापसंद करता है। गरीब जो है वो सड़सठ प्रतिशत तक इन्हें नापसंद करते हैं।
निम्न मध्य वर्ग जो होते हैं, लोअर मिडिल क्लास जिसे बोलते हैं, वो अट्ठावन फ़ीसदी ऐसे लोग हैं जिन्हें मुंबई सरकार पसंद ही नहीं है। वहीं मिडिल क्लास की बात करें तो बावन फ़ीसदी लोग हैं जो मुंबई सरकार को पसंद नहीं करते हैं। और अमीर भी हैं जो बोम्मई जी को पसंद ही नहीं कर रहे हैं। बोम्मई नेतृत्व वाली भाजपा सरकार जो कर्नाटक में है, उसमें अमीर उनचास फ़ीसदी ऐसे हैं जो बोम्मई को पसंद नहीं करते हैं। हम मानते हैं इक्यावन फ़ीसदी लोग पसंद करते हैं, लेकिन उनचास फ़ीसदी लोगों का पसंद नहीं किया जाना कहीं ना कहीं चिंता का बड़ा विषय है, क्योंकि अमीर के लिए ज़्यादा सोचने वाली बीजेपी को यहाँ पर झटका लगता हुआ दिखाई पड़ रहा है। बाकी गरीब तो सड़सठ प्रतिशत चाहते ही नहीं है मुंबई सरकार को, ना बाबा ना, ये सरकार जो है गरीबों के बारे में सोचती नहीं है, ऐसा यहाँ पे रिकॉर्ड्स बता रहे हैं जो एनडीटीवी के ग्राफिक्स है उसके हिसाब से हमने आपको बताया। इसके अलावा हम आपको कुछ और भी फैक्ट्स बताते हैं। कांग्रेस ने भी एक आर्टिकल प्रकाशित किया है, वीरप्पा मोइली ने वो आर्टिकल लिखा है। इसमें बताया गया है कि बीजेपी की जो डबल इंजन सरकार है कर्नाटक में, वो किन किन मोर्चों पर फेल हो गई, जितने वादे किए उसमें से कितने पूरे किए, हर मोर्चे पर विफल यह सरकार सिर्फ़ और सिर्फ़ भ्रष्टाचार में आकंठ डूब गई है। इसके चलते ही वहाँ की जनता उन्हें नकार रही है और इसी कारण से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए बीजेपी हिंदू मुसलमान कर रही है और हाँ गाली गाली को भी मुद्दा बना रही है। इसमें बताया गया है कि राज्य के बजट में की गई एक भी घोषणा को प्रभावी नहीं किया गया। आवंटन में कटौती की गई, गरीबों के लिए मुफ़्त चावल पांच किलो से घटाकर तीन किलो कर दिया गया है। छात्रों के लिए मुफ़्त बस पास के पैसे को वेतन देने के लिए डाइवर्ट कर दिया गया और तमाम सीधी भर्ती प्रक्रिया अनिश्चित काल के लिए ठप पड़ी है, जिससे हज़ारों सरकारी नौकरी के इच्छुक लोगों की उम्मीदों पर पानी फिर गया है। भर्ती घोटाले बड़े पैमाने पर हो गए हैं, जिससे सरकारी सेवाओं और संस्थानों में भर्ती प्रक्रिया ठप हो गई है। इससे बेरोजगारी का संकट और बढ़ गया है। इस आर्टिकल के मुताबिक कर्नाटक में सात सौ चौवन से अधिक कारखाने बंद हो गए, जिससे कि छियालीस हजार से अधिक लोग बेरोजगार हो गए। किसानों के आत्महत्या का मामला भी वहाँ पर एक बड़ा मुद्दा बताया जा रहा है। एक और जो आंकड़े हमारे सामने हैं उसे भी आप अपने स्क्रीन पर देखिए कि बेंगलुरु शहर में ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, जल आपूर्ति और झील पुनर्विकास कार्य, जिसकी लागत रुपया करीब एक साल पहले शहरी विकास विभाग द्वारा स्वीकृत 180 करोड़ रुपए का काम अभी तक शुरू नहीं हुआ है, जो प्रस्तावों को क्रियान्वित करने में सरकार की उदासीनता को उजागर करता है। तो ये सारे मुद्दे हैं जिसमें अगर आप इसे खंगालने बैठेंगे तो ऐसे मुद्दों की लंबी फहरिस्त मिल जाएगी जहाँ बीजेपी विफल रह गई है। बीजेपी पर सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार जैसे गंभीर आरोप लगे, इनके मंत्रियों के ऑडियो वीडियो लीक होने लगे। तमाम ऐसे मुद्दों को ध्यान में रखकर ही जनता वोट करने वाली है और जो सर्वे आ रहे हैं तो जनता के मूड को भी बता रहे हैं कि बीजेपी के प्रति वहाँ रुख नहीं है, जनता का मूड बदला हुआ है और कांग्रेस के लिए सिर्फ और सिर्फ अच्छी खबरें आ रही हैं। हाल ही में एबीपी न्यूज और सी वोटर का जो सर्वे आया है वो भी अब बयान कर रहा है कि बीजेपी के लिए सौ का आंकड़ा छूना भी बहुत ही मुश्किल है और इसलिए वहां पर उनके लिए सत्ता के दरवाजे बंद हो रहे हैं। बावजूद इसके प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह कर्नाटक की जनता को मुद्दों से भटकाने के लिए कांग्रेस पर सिर्फ और सिर्फ छींटाकशी करने में लगे हैं। उन्हें कह रहे हैं कि हमें ये लोग गाली दे रहे हैं। गाली गाली खेलने से तो बात होगी नहीं, मुद्दों की बात होनी चाहिए, जैसा कि मनोज झा साहब ने कहा। और एनडीटीवी पर जो आंकड़े आए हैं उसे देखने के बाद भी यह लगता है कि ये अमीर और गरीब के बीच जो फासला है, यही फासला कांग्रेस के लिए संजीवनी है, क्योंकि वो अमीरों से ज्यादा गरीबों के बारे में सोचती है, लेकिन बीजेपी हमेशा अमीरों की सरकार बनकर रह गई है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।